बिख्यान सेकंड ग्रेड नमस्कार दोस्तों सभी का हंदिख सवागत काफी महद्व पुर्ण औरा पिपर सॉलीशन और यह यह सॉलीशन और पिपर यह लिजु का पिपर 1 है जनरल एजुकेशन का और संजकर्त एजुकेशन का उसमें जो भी परसन है बाइलोजी के वह बहुत ही महतुपून परसन है और यह परसन यह दिया आप निश्यत रूप से दोस्तों हल करोगे तो आगे आने वाली एक्जाम के लिए आपको बहुत मदद मिलेगी क्योंकि ब ह plugin आप तयारी करते हो ओल्ड पर सुलुशन एक बार जरूर देखें चैनल को सब्सक्राइब भी करें हैं सुरुप करते हैं हम क्लास कि क्यूशन नमर thousand यह किसन नमबर एक दोस्तों आपके सामने है देखिए इसन नमर एक आपके सामने हैं यहां आपको बताया गया है किसके बारे में इवोलुशन से से हमारी जो किशन आया है वह लेमार को डार्विण से ज्यादादा प्रसुपूचा जाता है जहांबे आपको लेमार्क दिख जाता है दोस्तों उपारजित लक्षुन की वनसागती आपको अच्छे से मालूम है इसके लावाद डार्विन है डार्विन ने बहुत सारी बाते बताई थी कि जीव तो हैं अत्यदिक संख्या में पैदा होते हैं संगर्स होता है विबिंता लेख में जाता है और फिर आगे अपना प्रभाव दिखाता है तो पैंजिवाद का समद्ध भी किसी दोस्तों डार्विन से ओके और जहां वीजमें दिख जाता है वहां जनन दर्वे की निरहनतरता का सिद्दान आपको यादो नाचिए दोस्तों डीबिज जहां दिक जा कि ओके दोस्तों नमबर से नमबर 2 में सबस्सेर we कि अंदर कोन सा सही सुमेलित है इसमें ने हैं उनके बाता हैं ने सबसे सटीख और वो बाहर निकालते हैं और जो भी एर अंदर लेते हैं हवा वो कहलाता है दोस्तों जुआरी आयतन जिसको टाइडल वोल्यूम कहते हैं टीवी और टाइडल वोल्यूम टीवी है वह उप्सन नमबर एक में हैं बिल्कुल करेक्ट है कि सामाने सोचन में अन्तैस वसन और उच् आमासे कि बारे में मैंने पहले दिया था दोस्तों उसमें आपने देखा भी होगा कि एमासे है उस्लामासे में सोरी iterations पाचल किसका होता है प्रोटीन का और प्रोटीन का अंसिक पाचल करने करने वाण एंजय में दोस्तों पेपसिन छोटे बच्च्छो के अंदर दूद में केशिन प्रोटीन पाई जाती है केशिन प्रोटीन का पाचल कोण और बुदध कम लाइब वशा का पाचन नायप पहलता है तो आमासमें प्रोटीन को प्रोटीुज हम करे। और reinin? केसीन को पेरा केशन में बदलेगा लाइपेज, वसा का पाचान बहुत कम हात्रा में तो हम कह सकते हैं कि amasem में वसा का पाचन बहुत कम होता है वसा का पाचन कोड करेगा? Вот a cup deez, रेणियन किसका करेगा? केसीन का केसीन? कहां मिलेगी दोस्तों दूद में और प्रोटिन का पेपसिन करेंगा तो आपके सामने जो किसन है उसमें उसमें हैं आपका तीन नंबर का बिलकुल CORRECT है पैपसिन, लाइपेज, रेनीन कहां मिलेंगे दोस्तों आमासे में आमासे में उपस्तित एंजाइम है Okay क्यूसर नमबर 3 यह मैंने पूरी डिटेल बताई है एंजाइम के बारे में आमासे में कौन-कौन सी प्रक्रिया कैसे कैसे है दोस्तों इसकी पीडियाफ आपको मिल जाएगी कि दार्विन लेमार के बारे में मैंने आपको बताया है पूरे अच्छे से इसकी आपको पीडियेट मिल जाएगी अगला क्यूशन देखे क्यूशन नमबर चार क्या कर रहे दोस्तों देखे आपके सामने क्यूशन नमबर चार आपको बता रहा है कि पेसी कोशी काउं में ऑक्सिजन की अनुपस्तिती में जो मसल्स सेल है मसल्स सेल में ऑक्सिजन की अनुपस्तिती में अनाक्सी सुसन होता ह और उस अनाक्सी शुषन में जो पाइरवी कमल है उटी्क में बदल pulet來kin जाता या उस अनुका बढ़ेगा ऊता का करने का न लेक्टी कमल कहां बनेगा में पेश्यू में क्यों मोणा सीचन होगा अनाक्सी शुषन होगा दोस्तों तो अनाक अक्सिजन की अनुपस्तिज में तो मसल्स में क्या होगा दोस्तो लेक्टिक अमल बनेगा प्लस अर्जा यह पेशी में यह वह इस्ट की बात करता तो इस्ट में दोस्तों आपको क्या बताना था एथेनोल की बात करता तो सियो टू जल और उबात है और बिल्कुल कैंसिल कर दो यह आपका होगा लेक्टिक अमलपसा नमबर चार कि मद्ध्यवर्ति पोसक किसमें नहीं है अच्छा परसन इंटरमीडियेट का मतलब है कि कोई भी रोगकारक है वो अपना दो प्राणियों के आवश्चिता पड़ती है दोस्तों दो प्राणियों की और एक मात्र ऐसा प्राणि जो सिर्फ एक ही होस्ट के अंदर जिवन चलाता है वो है दोस्तों गोल कर्मी गोल कर्मी में कौन आते हैं गोल कर्मी में कर्मी आते हैं जिसमें हम बात करेंगे एसकरिस do AISS के रींस दोस्टो अपना जीवन आत्र में पूरा करता है और इसका पोसक एक है मनुस्यार एसकेर इस रहुत पेदा करता है तो एक ही पोसक में यह इसके लिए होश्ट है वह अलग-लग नहीं कर दो की प्लाजमोडियम की तो मच्छर और मनुस्य यक्रत करमी दोस्तों आपको पता है दो में जीवन चलाता है और टेप वर्म का जीवन चक्रक के लिए दो होश्ट की आवसिकता पड़ती है राउंड वर्म है एक मात्र ऐसा वर्म है जिसमें कोई मद्यवर्ती नहीं है सिर्फ कौन सी लाइव एनुटेड का मतलब क्या है दोस्तों की जो रोग कारक सुक्सम जीव है उनको मनुस्य के अंदर परवेश करवाया जाता है और वह रोग कारक सुक्सम जीव जिवान हो सकता है को एंटीजन होगा वह अंदर जाकर इम्मिनिटी उत्पन्ण करेगा तो लाइ वेंदे गई जैसे ओपीवी जैसे बी सीजी ऑपीवी बी सीजी यह जो टीके है वह किसके हैं दोस्तों लाइव एनुटेड प्रफम पीडिटी टीके टीक टीके अलगलग पीडिये म coyness इस परतम पीडी में वो टीके बनाये गये सब्सक्राइब रिखने ट्रीक तयार के जाते हैं जिनमें जिन्स का उपयोग होता है तो कुछ वायरस जनित बीमार्यों के लिए जो टीके तयार किये वह थार अब हम बात करें लाइव दो लाइव अनुटेटि पर्थम पीडी के टिके हैं जिसमें बीसिजी ओपीवी और इंफ्लौेंजा आधी के टिके तैयार कि इसी में कि इसी मिन देखिए वैक्षीन में वैक्षीन जो सब्द है वैक्सिन जो सब्द है वह सब्द दोस्तोउ वह से लिया घह और होता है एक्षा अग्जां में पूछ आ यह का इंए कंफ जीनर बोडी गता है एंटी बोडी परती रख्षा के आधार पर प्रत्थम पीडी के टीके जित्ते पीडी के टीके में हिपेटाइटिस बीकर टीक आता है और तरते पीडी के टीके में जीन आधारी टीके आते हैं अब लाइव एनुटेट टीके हैं वह लाइव एनुटेट टीके कौन कौन से टीके हैं दोस्तों तो लाइव एनुटेट टीके में और प्रवेश करवाया तो ऐसे टीके हैं और प्रवेश करवाया तो एसे टीके हैं और कोंबिनेशन ये हम करेंगे तो कॉम्बिनेशन के दुवारा डिपी टीके का टीके में दिया दोस्तों और एम एम आर का और ये सभी टीके कौंडेशे हैं प्रथम पीडित के सिखे। इसके अलावा जो गोल कर्मी के बारे मैंने आपको बता दिया कि गोल कर्मी मोनोजिलेटिक होते हैं एक पोसी मद्धे पोसी का अभा होता है एक पोसी है और यह आपका आंसर गया है इनमें अनाक्षी सुष्ण होता है उत्सरजन रेनेट कोशिकाओं की द्वारा होता है कर्मी है दोस्तों इसमें धुदो होते हैं और कि इसमें फिर पोसक हैंam अंप देखिए सोसं की रहत आता हैं कि अग्ला देखिए कि एक केमेस्ट्री के कुछन हमारे नहीं दोस्तों हम बाइलोजी का पार्ट हल कर रहे हैं कि उगाए टेखिक करें अगरोजी ज करने चिए कै पार्ट हुआर्ट, HERE कि ए से बाइयलोजी का पार्ट अमारे लिए इंप्रोटेंट है फॉर दोस्तों कर सकते हैं कि यहोगी सिद्ध आपके सामने दोस्तों एक सिक्वेंस दीए हैं और उस सिक्वेंस के बारे बात करते हैं दोस्तों साइनोडरोन साइनोडरगलोनो क्या है तो जब protein synthesis होता है do दोस्तों उस प्रोटीन संथिस में एव माने की जो राइबोसों से बैंडिंग साइट वो बैंडिंग साइट क्या canal रात है संफानोडल गरनो रहा सहीं एम्हार ने की बैंडिंग साइट राइबोसों से इसके अलावा द्वी सुत्र न्यून्ता का मतलब क्या है दोस्तों तो आनोंसिक पदार जो गुन सुत्र होते हैं उन गुन सुत्रों के अंदर कई बार तो क्या है सुगुनिता है यूपलोडी कई बार ऐसुगुनिता है एन्यूपलोडी तो एन्यूप्लोडी में जो क्रोमोजोम्स हैं उनके सैट में एक या दो गुनसुत्र की क्या होती है कमी या अधिकता तो कमी या अधिकता को अलग लग नाम देते हैं यदि गुनसुत्र सैट में दो गुनसुत्र की कमी है तो ऐसा जो प्रोसेस है क्रोमोजोम्स का वो कहलात तो द्रीशुतर न्यविल्टा एंग्लिश ट्रम है और नूर्णी सोमि का मतलब है जो서 हम समें दो गुल्न सुत्रुं कि कमी है ओके ऑबहर है third in हैं तो यहां आपका आंसर होगा नूर्णी सुमिइंट में क्या बता JUST दोस्तो तो A rinse through यह नोली शूमी यहां दो गुंडशुत्र गर्काएं दोस्तो कमी और कि हैँ कॉनसा हेमिकोड़ेटा का उधर्ण है हेमिकोड़ेटा के प्राणी दोस्तो Twist के लाते हैं हजो रॉन देंचा भालवा है य संड और यह तो मिद्धह बैलों बेलिघने समय तो पराणी है धोक्रोण में का 7 नंग है दोस्तों वह विशेश परकार के खंडू से बढ़े और उन खंडू की हम बात करें तो उस खंडू में जो एक पार्टैटी बिया वह सबसे बढ़ा है तो टीविया ट्रोकेंटर फिमर टीविया सबसे बढ़ा गमनांग है गमन अंगू के द्वारा कोक्रोच जो बात है कि जो कोक्रोच है वो वक्स भाग में तीन जोड़ी टांग और दो जोड़ी पंक पंक कितने दोस्तों दो जोड़ी तो दो जोड़ी पंक और तीन जोड़ी टांगें तीन जोड़ी टांगों में खंड है वो खंड है कोकजा, ट्रोकेंटर, थीमर, टीबिया और तार्सस सबसे बड़ा खंड कौन सा है TBI और यह अच्छा प्रूशन है कि सबसे बड़ा खंड कौन सा है TBI यही आपका क्यूस्टन है कोग्रोज का सबसे बड़ा खंड किसका lag का TBI इसके अलावा है My Codata है वो Codata और Non Codata की विचके योज़़कडी है और Belenoglosis है वो आपका है एकाइन ओडर मेटा दोस्तों बाइ पिनेरिया लारवा है और तोर नेरिया लारवा आपको मैंने बता दिया समुद्री प्राणी हे कई नोडर मेटा के हेमिकोर डेटा को एंटेरोप निश्टा और टेरोब्रेंड क्या में डिवाइड किया गया है गुण सुत्र क्रोमोजोम्स के दो से अधिक जोड़े सुगुणिता या यूप्लोडी कहलाती है लेकिन जोड़े में संख्या कम होना या ज्यादा होना सुगुणिता और सुगुणिता को नूप्लोडी कहते हैं यह दो की कमी है तो नूली सोमी एक की कमी है मोनो सोमी और एक अच्छा प्रस्वे मालवेशी कुल մी कहलाता है और यह प्लांट फैनी का क्यूशन है मालवेशी कुल رबं दल senhor कि अनदर जो छो जायंग है उसको आप फोलोवर फोर्मुला से घ्याद कर सकते ए और फ्लोवर फोर्मुला क्या है दल तो भाईय दल कितने हैं दोस्तों पांच कैसे हैं संयुक दल कितने हैं दोस्तों पांच अलग अलग हैं पुंकेसर कितने हैं अनंद और जायंग कैसा है दोस्तों पंचंडपी किसकी बात है मालवेशी कुल की तो यहां देखिए दल पांच हैं स्वतंतर हैं बिल्कुल सही बात है दोस्तों और बिल्कुल सही है तो यहां उप्षन आपका क्या होगा दोस्तों यहां उप्षन आपका होगा यह वैब बिल्कुल राइट करें आगे देखिए आप अमले वर्सां अमले वर्सां आप जानते हो दोस्तों हो एकजाम में और पुछा है है यहां देखिए पाइनस का सबसे अच्छा प्रशन अगुणित सरच ना जहां भी आपको प्लांट में दोस्तों जड मिले नहीं पं कि मिले रूट लीफ स्टेम Pluto एक ये यहां परन आने से रिप्लोइड हो गया और यहां मूल आने से डिपलोइड हो गया विजावन्द Earth quietly correct एक सब्सक्राइब कोस में यह कहा गया है दोस्तों कि सक्रिय गुरू भी जणू एक्टिव मेग माइक जो आपका फंक्शनल मेगा स्पूर है उसे एंब्रियो सेग बनता है जिसको फिमेल गेमेटोफाइट करते हैं और यह एक सक्रिय गुरू भाग लेता है तो मोनोस्पोरि दो भाग लेते हैं तो बाइस्पोरिक और चार लेते हैं तो टेट्राइस्पोरिक तो यह हमनोस्पोरिक का ओईनोथिरा बिल्बकुल से यह दोस्तों गाज कोमेंद्रियो ग्र Works यह आपका तीन नंबर कौन से है फ्रिटिल यह रिया तो यहां दे Mari कि आपका उप्शन नंबर एक होगा और यह प्रस्ण एग्जामें पूछ लिया गया है फस्ट ग्रेड में इस प्रकार का प्रस्ण आया था और सेक्ट ग्रेड में भी कि इसको आप यह समझा सकते हों तो मोनोस्पोरिक मोनो तीरा और पोली गोनम ने पाई पोली डोनव में तोके ऑप के fum के मोनि gonna दो छो स्पेटाने से दोलेंगे तो झारणे बनाता है तो फिमैल गेमिटोफाइट कालता है एक बाग लेगा तो मोनसपौरिक्स दो लेंगे तो बाई चार लेंगे तो टेट्रा आगे देखिए अच्छा प्रश्न है है नाइट्रोजन मेटाबोलिजम में कौन सा पोसत्त तत्यू काम आता है नाइट्रोजन मेटाबोलिजम का दोस्तों कैसा अच्छा शांदार प्रशन है तो नाइट्रोजन मेटाबोलिजम में कौन सा काम आता है देखिए आप कि नाइट्रोजन मेटाबोलिजम में काम आता है दोस्तों मॉलिबडेनम मॉलिबडेनम और आइरन नाइट्रोजीनेज एंजाइम के घटक है और नाइट्रोजीनेज एंजाइम दोस्तों नाइट्रोजन मेटाबोलिजम में सहज भी नाइट्रोजीनेज तो नाइट्रोजीन और नाइट्रोजीनेज एंजाइम का गटक होता है तो आयरन के दोरान कोण सी कोशिगा मीजोफिल कोशिगा हो तो फोटो सिंथेसिज की किरिया में जो साइकल चलता है क्रेशुलेशन एसिड मेटाबोलिजम उसमें चार कंपाउंड वाल चार कार्बन वाला जो पहला गटक पहले कहां बनता है दोस्तों वह पहले मीजोफिल में और फिर जाएगा कहां पूल आच्षद में कितने कार्बन वाला चार कार्बन वाला कउन उग्जिलो एसिटिक एसुड आगें देखे एथिलीन का पूर्वगामी यह मैं जो इथिलीन धोस्तो मित्यूनीन एमिनाय दोस्तों क्या है पूर्वगामी प्रिकर्सर्स एमिनो एचिड नियोटेनी नियोटेनी का मतलब क्या है चिर भुरुनता और चिर भुरुनता का मतलब है दोस्तों जो लार्वा है उसमें वैस्के लक्षन एक्जोलेटी लार्वा है सेलामेंडर का उसमें नियोटेनी पाई जाती है और नियोटेनी का मतलब है कि जो वह है उसमें लारवा के या इस्मोल जो ड्वलप्मेंट है प्रानी का भुर्णी ड्वलप्मेंट वह लक्षण तो नियोटेनी सब द्या था दोसों जूलीन कॉलमेंड ने तीक है और नियोटेनी पाई जाती है एक्जोलेटल लार्वा शेलेमेंडर यहां अगला क्योंसें देखें कौन सा इनहीबिटर संचारी है और प्रकृतिक एमिन से एमिनो अमल है दोस्तों एमिनो अमलों से प्रोटीन बनता है और एमिनों किसेंग्या है 20 दस एसेंशियल और दस नोन एसेंशियल कुछ एमिनो ऐसे होते हैं जो есяं संस्थेंशन में भागनी दें। और विसेश काम करते हैं जैसे और शित्रुलिन यूरिया निर्माण में भाग लेते हैं और शित्रुलिन ट्रांस्मिटर है दोश्व कप्राबरंग का नाम है दोस्तों खप्राबरंग का नाम आप देखते ही कर ayudvy घ्राइग्जोडर्मा ग्रेनीस यह एक्षठ combined का विगयनिक नाम है कि एमिनो अमल मैंने बता दिये प्रोटीन निर्मान में भाग लेते हैं बीस और नितिन और शिट्रूलिन से क्या बनता है यूरिया लेकिन जी एबी ब्रेन में पाया जाता है कि चिर्वूर्णता एक्जोलेटल आर्वा में पाई जाती है मॉलिब्डेनम गटक है नाइडरोजिनेज का और यह क्यूसर आपके सामने है कि क्लोरोफिल देखिए दोस्तों क्लोरोफिल क्लोरोफिल का जो सरचनात्म गटक है वो कौन है तो क्लोरोफिल में सरचनात्म गटक के रूप में पाया जाता है दोस्तों कौन पाया जाता है क्लोरोफिल में पोरफाइरिन रिंग पाया जाती है सरचनात्म गटक के रूप में है ओके है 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 यहां हम बात कर रहें दोस्तों बाइलोजी के जो जितने भी क्यूशन पूछे गया है उनकी यह आपके सामने है किसन एडिनोसीन एडिनोसीन क्या है दोस्तों एडिनोसीन है नाइट्रोजनी शारक और सरक्रा नाइट्रोजनी शारक और सरक्रा मिलेंगे तो नूक्लियोसाइड बनेगा यदि नाइट्रोजनी शारक एडिनीन के साथ है तो एडिनोसीन और यही है एडिनोसीन साम में लोगे राईबोनिजुकलिोसईड तो एक और निय क्या है entertained के सामने है इस अट्यकन ऐस त्य क्थन के अंदर क्या है दोस्तों जो माик hyster कुषिका का और मनाते हैं बिलकुल सभल्कुल बात मााइक्रो ट्वड्र हें दिला माइक्रोटीबूल से बनते हैं फिर यहां क्या है दोस्तों यहां जो एसकतन है कि माइक्रोटीबूल सैल प्लेट में भाग लेती हैं यह गलत बात है यह सकते हैं means काइटन दोस्तो जो पॉली सेक्रेड है kombardate के प्रकार है मोनोसेक्रेड ॉलिई alguns सेक्रेड अलग है और हितेरो अलग है हो्मोपोलिसेकरेड्ट का उधाष है desto cellulodes glycogen starts kaityn किससे बनता है Cancacyl glutasamin का बहु लग है का कायटीन और एल stimulating किसका बहु लग है तो आपको बतारा है ैनaci был into ccoffiction का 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 कोई मतलब नहीं है προस्utta का नाम है ध्यूinski DRJC नाम ग्लैकेन और पोली सेकरियड क्या है दोस्तो खार 15 नि का परकार तोटो ग्लूब गोश से क्या बनता है गलूख से स्टार्ट बनता है दोस्तों से निब रूख से गलाइकोजन बनता है और उनकी फोर्म होती है अलफा-बीटा-अदी तो उस गलुकोज के बहुलक है इस्टार्ट छेलुलोज गलाइकोजन यहां काइटिन किसका बहुलक है एन एसेटाइल ग्लूकासेमिन का यहां आप विकार देख सकते हैं दोस्तों विकार और यह काफी इंपोर्टेंट परसने एक्जाम में बार बार पूछा जाता है जब भी आपको सिकल सेल एनेमिया दिख जाता है तो गुन सुतर 11 को देख ल ऐसी आपको यह क्यों proto मैंड सिक्वेंस हो इस प्रकार का होता है कि ez ज्यादा होते हैं समय लगता है तो आप उनको शैट कने सी के कई बार पहले उप संसे हो जाता है आप से किसे हो घाप व्हलाइं बाइक किसी में नहीं है तो सीधा option दो नंबर आपका सी हो गया फिनाइल किटो नीरिया दोस्तों गुंसुत्र संख्या बारा फिनाइल एलेनिन का जमाँ हो जाता है तायरोसिन बनता है जो मिलेलिन नहीं बना पाता है मानसिक अवरुदत आते बच्चों में होता है फिनाइल किटो नीरिया में फिनाइल एलेनिन का बच्चों में मस्तिक्ष में जमाँ हो जाता है जिससे मानसिक अवरुदत आती है गुनसुत्र बारा में ऐसा मानता के करण ऐसा होता है ओके यहाँ मैंने बता रखा है कारबाडीड के बारे में इस्टार्ट और गलाइकोजन और शेलुलोज इसकी हम बात करें तो बGLISHाल करें tenho घृष24 । नूंकलियो साओ डी तो एडिन सीन हो गया और आया और इने में किया बन जाएगा दी ऑक्सी अदिनार। दी अभी और यह कर लिए दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि 1957 देखिए मानू में रख्णार कि वनसागती मारो में रख समागी कि ए बी अच्सा प्रशुंने दोस्तों आपके पासiera अधो 6 और ऑ 얼ू कम साथ आते हैं तो वो कोडो मिनेंस दता है सह प्रभाविटा तो सह प्रभाविटाॉपस नंबर आपका कोंसा होगा ऑई उंएगा निमने में से नर और मादा गैमेटोफाइट स्वतंत रूप से अस्तीतू नहीं होता इसके लिए मैंने आपको बतार रहे का है यहां देखिए जिम्नोस्पर्म जिम्नोस्पर्म है दोस्तों इसमें मुख्य पीडी कौन ची होती है इस्पोरोफाइट पर मुख्य पीडी और एंज्योस्पर्म है उसमें भी मुख्य पीडी कौन ची होती है इस्पोरोफाइट गेमिटोफाइट जो पीडी है दोस्तों वो सेवाल में कवक तो यह आप कर सकते हैं किसमा नहीं और मादा gremetophyte स्वतंतर रूप से नहीं होता नहीं होता है नहीं होता हो पर में यहीं हो पूचा यह इस पूर repeatedly में नहीं है नहीं तो ज्युम् perilous पर्म up स्वतंत्र नहीं दोस्तों इस पुर और धता है यहां से भी एग्जाम में बारबार प्रशन पूचा जाता है जो फो पास्तिल। और ऐस्टिक तीस अस्तिल मचली हैं उन्से एग्जाम में बारबार प्रसुषन पूचा जाता है। बहुत बार प्रसंट पुछा हुआ है अस्तिल मचली बोनी फिसेस के अंदर आपका अस्तिल मचलियों के अंदर समुद्री गोड़ा आता है जिसमें अस्तिल मचलियों में क्या है देखिए आप अस्तिल मचलियों में बोन्स पाई जाती है गिल्स चार जोड़ी होते हैं जिनके उपर ओपरक्यूलम पाया जाता है कंकाल गैनोड टीनोड और इस प्रकार का है हिपो कैमपस को समुद्री गोड़ा कहते हैं कि समुद्री गोड़ा और यह उपास्तिल जो आपका इसमें किस्टन में आप डिफेंस के साफ से देख सकते हैं तो और समुद्री गोड़ा है ओके और यह प्रस्ण यहां से प्रस्ण पूछता है एक्जाम में वन्य जीव संग्रक्षन अधिनियम दोस्तों 1902 ऐसे लड़्डू से प्रस्ण आते हैं बेसिक प्रस्ण के बेसिक नोलेज गे और यह हमारा बेसिक नोलेज अच्छा होता है तो कभी भी गलत नहीं होते प्रकास रसाइनी दूमें secondary या दित्यक जो अगर गामी है वो कोण है तो secondary कोण है दोस्तों ओजोन में दो होंगे एक अक्षिजन होगा और एक नउजात अक्षिजन बाकि जो nitrogen dioxide carbon dioxide और nitrogen oxide हैं यह सीधे रूप में मिलते हैं तो वाताउन में जो प्रदुसक directly मिलते हैं दोस् तो यहां दित्य कोन हो गया दोस्तों ओ जोन क्योंकि यह दो से बनता है और दो बार इसमें नवजात ओक्षिन और ओक्षिन की क्रिया से बनता है यहां देखिए कि उसे नंबर 132 राज़स्तान में आर्थिक मैतोपन क्रांतिक विलूपति के कगार पे कोन है तो यह आपका आ कंतर मैंने आपको बता दिया है कि इसके अलावाध चिम्नोज्त परमवाला भी बता दिया है दोस्तों यहां देखिए को रेस्टिक्षन एंडोनुकलेज एंजम कौन सा दोस्तों बहुती शांदार प्रशन एंडोनुकलेज़ एंजम को आनौँवीक जीव विग्यान की कै कहते हैं और रेस्ट्रिक्षन एंडोन्यूकलीज एंजाइम जो फश्ट वह प्राप्त किसे होता है वह इसकी जो प्रभेद है दोस्तों प्रभेद ट्रेंड वह कौन्ची है एंटेरा इससे प्राप्त होता है और यह एको आर फश्ट है जो DNA को विशिष्ट बैसे से पहचान पहचान कर काड़ता है DNA को नाइटरिन शारकों की जग़े से पहचान पहचान कर कौन काड़ता है इंडोनूक्लिज एंजाइम जिसका सोर्ट में हम नाम क्या लिखते है एको आर फश्ट अलग लग परकार का और इसके बहुत सारी परकार है मतलब इसका जो नाम करना है उसमें हम देखते हैं कि पहला नाम यह दूसरा नाम यह तीसरा नाम तो जिस जीव से प्राप्ट करते हैं उसी के आधार पर इसका नाम करन किया जाता है स्बस्umn इंड्र नूर्णि एंजाइम है कोश्मिड वाहक को सरोप्रत्तम किस ने देख़ा दोस्तों बार्बरा खोरन ने और जौन कکॉलिंस ने देखा अगला देखिए क्यूसेन आपके सामने है अगला क्यूसेन आपके सामने है दोस्तों देखिए पोलीमरे चैन्ड रियक्शन की आउशिक तक किसमें नहीं है तो पोलीमरे चैन्ड रियक्शन के बारे में मैंने आपको पहले बताया है PCR के बारे में, दोस्तों, PCR क्या होती है, देखिए, PCR, PCR क्या होती है, देखिए, PCR, polymerase change reaction, PCR एक तक्निकी है, और PCR की खुज की दोस्तों, केरी मुलस ने, और PCR में जो एंजाइम कामाता है, वो टैक पोलिमरेज एंजाइम है, अत्यदिक ताप, 72 से 92, डिग्री सेंटिग्रेज ताप पर किरियासिल एंजाइम है, टैक पोलिमरेज, और इसमें DNA की अन्य कोपियां बनाई जाती है, तो PCR त बात करेंगे, PCR, PCR में किसका प्योग नहीं करते हैं, DNA टेंप्लेट आता है, दोस्तों, टेंप्लेट संतु आते हैं, DNA टेंप्लेट, इसमें DNA आता है, DNA और टैक पोलिमरेज, जो अत्यदिक ताप, 72 से 92 डिग्री सेंटिग्रेज, आरेने का प्योग नहीं होता, इसमें RNA का को हुए प्योग नहीं होता, सबसे छोटी कोशी का, देखते हैं, आनस्र कर दो, सबसे छोटी कोशी का यहीं से पकड़ू सबसे छोटी मैकॉपलाज्मा, अनाक्सिन हो गाई, उसमें, तो मैकॉ प्लाजमा और अनाक्सिन, लगा हो ए Also, कि इसमें कोशी का वित्तिका भाव आ, इसका पिछली बार क्या था कोशी का बित्ती का अभाव कोशी का बित्ती का अभाव माइक्रोब बाइलोजी का जोकर कहते हैं यह परसन पिछली बार आया था इसका कि कोशी का बित्ती का अभाव किसमें माइको प्लाजमा में पिछली आरपेसी में आया था है क्यूशन हब की भी तो होते ही हैं इसके अलावा देखिए सूर्ज मुखी सूर्ज मुखी का जो पुस्पक्रम है दोस्तों मुंडक है और सूर्ज मुखी का जो मुंडक पुस्पक्रम है वो सबसे विक्षित पुस्पक्रम है उसके जो पुस्पक है वो पास-पास पाए जाते हैं और यह और आधार लगने विजाण जास की इसकी विशेष्ता के तो इसके इसका कुशिकाएं दोस्तों अपनत तल वाजन करती हैं यह direct प्रसंद पूच लिया आपकी बुक से सीधा प्रसंद अपना तल से लिए कोचिक है ओ और इसको मैंने बता दिया कि टूनिका कारपस सिद्धान सिमेड नहीं दिया था कि उनिका की कोशिकाइं अपने तल में एकी तल में और इसी सत्य का विकास होता है कारपस की सभी तलों में इसे आयतन बढ़ता है और यह मैंने कमपोजिटी कुल बता दिया जिसको सुर्ज मुखी कुल भी कहते हैं इसका जो पुस्पकरम है वह मुंडक या कैपिचुलम और यह सबसे विक्षित है इसमें बाइय दल क्या वनाता है दो पेपस और बिजांड न्यास कैसा है आधार यह आधार यह बिजांड बार-बार आता है जिरु भार-बार प्रस्ट सथा पुछस गता आधार यह बिजांड न्यास कमपोजिटी और ग्रेमिनी दोनुमें होता है कमपोजिटी में विदोस्टों ग्रेमिनी में यह yıl हमिए वाइर इस दो चोशिका शिद्धानियां दोखान्या यू मिष्मांहिं दोस्तों जिसको माइको प्लाजमा कहते हैं सुक्सम विज्ञान का जोकर है दोस्तों और पिछली बार प्रस्ण पूछा था इसमें कोशी का बित्ती नहीं पाई जाती अनाक्षी स्विसन उत्ता है PCR के बारे मैंने आपको बता दिया दोस्तों अगला क्यूशन आपके सामने कौन सा सही नहीं है यानि तीन चीजें दोस्तों सही है एक चीज नहीं है देखिए इस प्रस्ण में यह बताया गया है कि पादप की पत्यू में भोजन मनता है और भोजन का प्रिवेंद फ्लोयम करे तो कभी भी फ्लोयम के द्वारा बोजन परिवन एे दी दी दिशय नहीं होगा उसकता है इसी हो सकता है एक दीशय परिवन होगा जल और खनीज लवन का जाइलम के द्वारा करें गलत फ्लस्तों के द्वारा कभी v. गयों सight⁉ यह यहां देखिये जल का जो अवसोशण है और ये वह सोचन निस्क्रिया जो आसोचन है उसमें जलका परिवेंट दो मार्गों से होता है एक गिजिवीत जिविट या लिविंग जिसको शिंब्लाश यह प्लाजमादर है वाला मार्ग देखते हैं और अप्र प्लाष्टिक है वह निर्जिव पत है तो एप फॉber से कोशी का भित्ति के बीच में से खाली जगे में से होता है ॥ को असीघ्र चैनि करें और यहां और एटीटिव बने से यहां घर अरु नहीं लेक्षेटरों वर सोटा है किजिए स के दौरा लेकर कॉंपलेक्सецे के के मैट्रिक्स में आंत्रिक जिल्ली पर तो माइटो कॉंड्रिया ढूंड लीजिए इसमें हिसे क्लोर ऊक्लार में क्लोडार के स्ट्रोमा भाग मैं और चलता है इसके अलावा कॉर सुध्म स्थरी कण से संसरे नहीं है तो कैल विंट्स का यह स्थाक्र चलते हैं सीवोर पादतू में और क्रेशुलेशन ऐसेड मेटाबोलीजन सलता है दोब मांख 50 पाद Pitts pernah वह सियोे टू का करते हैं के लिकिन क्रेक्स अलग प्रेक्रिया है अधिया क्रेश्द की पर لا करल रजूत है उसमें स्वासन के दोरान या मिलती है उर्जा पाउर हाउस माइटो कॉंड्रिया मैट्रिक्स है अगला कुशिंदे देखें दूस्तों जब एक एंजेम को सहका moral हटा देते हैं तो यदिंगे दो भाव होते हैं 920 बाysics थे यदि आप कोफ एक्टर को हटा दोगे तो उसकी सख्रेधा स्माप तो जाइगी टो प्रोटीन के साथ मीघ में कोफ एक्टर को सांतों को स्याइट्टोग्रों ओक्षिडेट दें तो एंजम की किरियामं की प्रकार दें 12 के परतीश प्रधी भाग लेते हैं एक तो辉स् Wars 25 इहां सइनाइड किया है धोस्तों नोन नोन कोंपेटैव आपका उप्शन नंबर कॉनّ सा है 3 फ्न कोंपेटिव है खीसे number 146 प्राकर्थीख फैटोहार्मोन नहीं राकर्थिख फैटोहार्मोन बहुन में आज है जैसे इबिचेडो miliken से बाप्तिक प्राप्त किये जैसे फीर sales ऑन इत्या कि जिब्रेलिन हार्मवन क्या करता है दोस्तों जिब्रेलिन हार्मवन पादप की लंबाइव को बढ़ाता है यह यह चाहं को बर phenomena बैकनी रोग्या सबसे पहले सब्सक्राइब बनता है जो गोल होता है अचल होता है उस गोल तथा अचल इस पर मेटिट को कि अगला किसी देखिए आपके सामने दोस्तों प्रेस्टूलेशन के समय बनने वाली गुवा ग्यास्टूलेशन के दोरां जो गुहा बनती है दोस्तों उसको आध्यान तर गुवा करते हैं आर्केंट्रों यह बीच्छा प्रसन है ब्रेंचिंग डिसेंट प्राकरति कुरण नेचुरल सेलेक्शन जहां दिख जाता है वहां डार्विन को आप देख लेना दोस्तों तो यह कापी महत्वपून क्यूशन थे और यह क्यूशन आपने देखी होगी दोस्तों पहले क्लास जिसमें थोड़ असा वह इस प्रोब्लम रही थी तो निश्यत रूप से सभी पढ़ा ही करिए यदि आप लाइफ में खुद पढ़ोगे तो निश्यत रूप से सपलता मिलेगी लेकिन कंटेंट अच्छा रखो संपूर कंटेंट दोस्तों आपको मिलेगा किस पे ट्रिपल एस एजुकेशन एपे प्ले स्टोर पे जाओगे तो यहां मिलेंगे आपको दोस्तों नौट्स मिलेंगे दोस्तों नौट्स और यहां मिलेंगे नौट्स के साथ मेहिकिए अपको रिकोड़ेड ट्लासे II posts और प्रैक्टिश सीरीज इसके साथ में जो कंटेंट है वो पुराने पेपरों का सोल्यूशन और पुराने क्यूशन का सोल्यूशन आपको ट्रिप्ल एस एजुक्रिशन एप पे मिलेगा यहां दोस्तों आपको सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड नीट और बाइलोजी से लाइप वो नहीं दोस्तों जो आपको मिली है लाइप वो हैं जो आप बनाते हैं अच्छा कंटेंट पड़ियोगा नोट्स बनाईए और पुरानी बुक्स से नोट्स बनाईए ओल्ड पेपर करिए दोस्तों कम पढ़िए लेकिन अच्छा पढ़िए बार-बार पढ़िए आपका सेलेक्शन पक्का होगा महानता दोस्तों हजार काम करने में नहीं है महानता एक काम को हजार बार करने में यह आपके पास सलेबस बार-बार रिपीट हो रहा है तो 100% आपकी चांस सपलता क्या है और यह दिया आप सलेबस को एक बार ही पढ़ते हैं या उसको कम बार पढ़ते हैं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे आप दोड़ से बाहर हो जाओगे इसलिए चीज़े रिपीट हो बार- बत्यूस ने सेलेक्षण हो तो अच्छे कंटेंट से तो महत्वफूर यह है कि आप क्या पढ़ते हैं वह ज्यादा पढ़ने से से एक्षिन नहीं होता है दोस्तों बहुत कम पढ़ने से लेक्श्टन की अच्छे कंटेंट के लिए जोइण करें दोस्तों ट्रीपल दोनों के लिए बुक के उपर काम चल रहा है जल्दी ही बुक आने वाली है सेकंड ग्रेड बाइलोजी और फिस्ट ग्रेड बाइलोजी हस्त लिखित नोट्स दोस्त फिस्ट ग्रेड़ और सेकंड ग्रेड के आप प्राप्त कर सकते हैं पीडियाप फॉर्म के रूप में और हार्ड कोफी की रूप में ट्रिपलाइस एजूक्रिशन अप डाउनलोड करें दोस्तो पढ़ते रहें मुस्कराते रहें जिन्दगी जीने का नाम है दोस्तो लाइप में लपड़े मत पाड़ो लाइप में जगड़े मत करो अपने ओके तो मिलेंगे दोस्तों ऐसे ही प्रश्णोत्री के साथ आप इस एप पर जाएं और डाउनलोड करें दोस्तों महत्वपून कंटेंट पाएं इसके अलावा जितने भी सब्सक्राइब करें यूटूब पे लाइन बाइन सीरीज से और पुराने ओल्ड पेपर सोल्यूशन लेके रोज आते हैं जैहिन जैभारत